हेलो दोस्तों, आज आपसे बात करने वाले हैं मीडियाटेक की तरफ से आने वाले दो नए प्रोसेसर के बारे में, जो कि दोस्तों एक आता है बजट रेंज में और एक आता है हमारा मिड रेंज में। दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर बजट रेंज की, दोस्तों इसमें आता है यहाँ पर मीडियाटेक का G88। दोस्तों बजट रेंज हम बोलेंगे, मतलब ये बजट रेंज आप 6 से मत सोचिएगा, क्योंकि बजट रेंज दोस्तों 10,000 तक होती है, तो ये 10,000 रुपये के अंदर मोबाइल में आपको देखने को मिल सकता है। इसके अलावा जो दूसरा आता है दोस्तों mediatek helio G96, दोस्तों ये लॉन्च किया गया है। ये दोस्तों यहाँ पर आता है आपका जो है 15,000 रुपए की, आप 15 से 20,000 रुपए की प्राइस में आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों दोनों ही प्रोसेसर को लॉन्च कर दिया गया है। फिलहाल दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं mediatek helio G96 के बारे में, जो कि एक गेमिंग प्रोसेसर है। साथ ही आपको बता दें दोस्तों ये जो है G95 का सक्सेसर है दोस्तों, क्योंकि आपको पता है G95 यानी कि जो कि एक गेमिंग प्रोसेसर है और काफी गजब का स्मार्टफोन, मतलब उसके साथ में दोस्तों जो भी Realme 7 आया था, जो कि अभी G95 के साथ यहाँ पर आया हुआ है। और साथ ही दोस्तों कई सारे स्मार्टफोन इंडिया के अंदर आ चुके हैं जो कि G95 के साथ देखने को मिलते हैं। दोस्तों ये एक 12 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड प्रोसेसर है और काफी अच्छी गेमिंग हमें यहाँ पर करा देता है। साथ ही परफॉर्मेंस भी दोस्तों काफी गजब की देखने को मिल जाती है। दोस्तों अब बात आती है यहाँ पर G96 की। दोस्तों देखते हैं कि ये जो है अपग्रेड निकल के आता है या फिर डाउनग्रेड। देखते हैं ये 4G के साथ आया है या फिर 5G के साथ आया है, क्या अपग्रेडेशन यहाँ पर जो दिए जा रहे हैं, जो कि G95 का सक्सेसर है। तो जानेंगे इस वीडियो के अंदर दोस्तों। अगर आप कोई भी स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं या कभी आप फ्यूचर में स्मार्टफोन लेना चाहते हैं दोस्तों, आपको इस प्रोसेसर के बारे में जरूर से जानना चाहिए, ताकि आपको दोस्तों पहले से ही नॉलेज हो इसके बारे में। और इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर मैं G95 और G96 दोस्तों दोनों का ही कंपैरिजन भी करने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो इसमें आपको जो है Full HD plus 120 hertz वाला AMOLED या फिर LCD display को ये सपोर्ट करता है, जो कि दोस्तों काफी अच्छी बात है। अगर हम पिछले G95 की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, वहां पर जो है हमें केवल 19 हर्ट्ज का ही सपोर्ट देखने को मिलता था, तो ये काफी अच्छा अपग्रेड यहां पर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पर रैम एंड स्टोरेज की। तो G96 में आपको 2133 मेगाहर्ट्ज की यहाँ पर LPDDR4X RAM देखने को मिल जाती है। वही दोस्तों यही सेम रैम आपको जो है G95 के अंदर भी देखने को मिलती है, जिसकी फ्रीक्वेंसी सेम 2133 मेगाहर्ट्ज की है। साथ ही हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर स्टोरेज ऑप्शन की, तो G96 जो है दोस्तों यहाँ पर ये UFS 2.2 and eMMC 5.1 storage को सपोर्ट करता है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर G95 की, दोस्तों ये जो है UFS 2.1 storage support करता है। तो स्टोरेज के मामले में ये काफी अच्छा अपग्रेड देखने को मिल जाता है G96 के अंदर, यानी कि दोस्तों रीड राइटिंग की स्पीड दोस्तों काफी गजब की देखने को मिलने वाली है G96 में आपको, तो ये काफी अच्छा अपग्रेड है। इसके दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पर नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी की, तो आपको जो है G96 में डुअल 4G SIM का सपोर्ट मिलता है। साथ ही इसमें आपको Cat 13 का मॉडेम यूज किया गया है, जो कि काफी अच्छी स्पीड आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर देगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको VoLTE and ViLTE का भी सपोर्ट मिलता है, तो ये काफी अच्छी बात है। वहीं हम कंपेयर करते हैं G95 से दोस्तों, वहां पर भी आपको डुअल 4G का सिम का सपोर्ट मिलता है। साथ ही वहां पर दोस्तों आपको जो मॉडेम यूज किया गया है वो Cat 12 use किया गया है। दोस्तों ये एक हमें काफी अच्छा अपग्रेड देखने को मिलता है G96 के अंदर, जो कि काफी अच्छी स्पीड हमें प्रोवाइड करेगा। साथ ही इसके अलावा बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर वोल्टी की, तो यहाँ पर उसका भी सपोर्ट यहाँ पर मिल जाता है।
तो ये दोस्तों इसके मामले में दोस्तों यहाँ पर G96 आगे निकल जाता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है हमें काफी अच्छा मॉडम देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कैमरा सपोर्ट की दोस्तों, तो G96 जो है दोस्तों अगर सिंगल कैमरे की बात करें तो ये दोस्तों 108 मेगापिक्सल के कैमरे को सपोर्ट करता है। साथ ही यहाँ पर अगर हम डुअल कैमरे की बात करते हैं तो दोस्तों ये 16 + 16 मेगापिक्सल का कैमरे को यहाँ पर सपोर्ट करता है। वहीं इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग की, दोस्तों ये जो है 4K video आप 30 FPS पर रिकॉर्ड कर पाओगे, फुल HD plus video दोस्तों 120 FPS पर रिकॉर्ड कर पाओगे एंड HD plus video दोस्तों जो है आप 240 FPS पर यहाँ पर रिकॉर्ड कर पाओगे। इसके अलावा दोस्तों बात करें हम G95 की, तो ये जो है दोस्तों केवल 64 मेगापिक्सल के सिंगल रियर कैमरे को सपोर्ट करता है। और साथ ही दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग की दोस्तों वो आपको यहाँ पर सेम देखने को मिल जाते हैं, आप 4K FPS में यहाँ पर रिकॉर्ड कर पाओगे 30 FPS और बाकी दोस्तों फुल HD plus आप रिकॉर्ड कर पाओगे 120 FPS and HD plus कर पाओगे आप 240 FPS। तो ये यहाँ पर सेम देखने को मिल जाता है, लेकिन कैमरे के मामले में G96 दोस्तों आगे निकल जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके आर्किटेक्चर की, यानी कि पता चलेगा दोस्तों प्रोसेसर यहाँ पर किस मैकेनिज्म पर बेस्ड है। तो दोस्तों ये जो है एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, यानी कि 64 बिट पर बेस्ड है। इसमें जो है G96 में आपको जो है यहाँ पर दो बड़े कोर देखने को मिलते हैं, यानी कि दो big core and 6 small core यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। टोटल 8 कोर हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें दोस्तों ये दो बिग कोर हैं जो परफॉर्मेंस के लिए ये बेस्ड है दोस्तों कॉर्टेक्स A76 जो कि क्लॉक किए गए हैं 2.05 गीगाहर्ट्ज पर। वहीं दोस्तों जो 6 कोर है यानी कि स्मॉल कोर है इफिशियंसी के लिए दोस्तों इसमें जो है यहाँ पर A50 cortex A55 हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें जो है यहाँ पर ये क्लॉक किया गया है 2.05 गीगाहर्ट्ज पर। वहीं अगर इसे हम कंपेयर करें G95 से दोस्तों वहां पर भी हमें यही सेम अप्रोच देखने को मिल जाती है। वहां पर भी दोस्तों दो बिग कोर दोस्तों जो है वो बेस्ड है यहाँ पर कॉर्टेक्स A76, जहां पर स्पीड मिलती है 2.05 गीगाहर्ट्ज की। और वहीं दोस्तों 6 कोर जो यहाँ पर एफिशिएंसी के लिए है तो यहाँ पर हमें देखने को कॉर्टेक्स A55 जिसमें स्पीड मिलती है 2.0 गीगाहर्ट्ज। दोस्तों यहाँ पर दोस्तों हमें सेम मिल जाता है, कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं हम फैब्रिकेशन की। दोस्तों यहाँ पर दोनों ही प्रोसेसर यहाँ पर जो है 12 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ी सी दोस्तों यहाँ पर हीटिंग वगैरह देखने को मिल सकती है गेमिंग के दौरान। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं गेमिंग परफॉर्मेंस यानी कि इसके GPU की, तो इसमें दोस्तों यूज किया गया है ARM Mali G57 MC2 GPU जो कि यहाँ पर क्लॉक किया गया है दोस्तों 850 मेगाहर्ट्ज पर। वहीं अगर हम बात करते हैं G95 की दोस्तों वहां पर यूज किया गया है ARM Mali G76 MC4 GPU दोस्तों जो कि क्लॉक किया गया 900 मेगाहर्ट्ज पर। दोस्तों यहां पर अगर हम गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो इस मामले में यहां पर G96 दोस्तों यहां पर एक डाउनग्रेड यहां पर साबित होता है, तो क्लियर डाउनग्रेड हम इसे बोल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जो G95 है दोस्तों वहां पर हमें थोड़ी सी वहां पर बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाले, क्योंकि तो वहां पर जो GPU use किया गया है वो इससे काफी अच्छा GPU यहां पर यूज किया गया है। तो जो परफॉर्मेंस गेमिंग की मिलने वाली है दोस्तों G95 के अंदर दोस्तों पहले भी अच्छी मिलती थी दोस्तों, अब भी हमें दोस्तों यहाँ पर काफी अच्छी देखने को मिलेगी।
G96 के कंपैरिजन में। तो ये दोस्तों एक तरीके से हमें यहाँ पर डाउनग्रेड देखने को मिल जाता है, यानी कि जो कुछ चीजें यहाँ पर दोस्तों हमें अपर दी जा रही हैं, बढ़ाई जा रही हैं, तो उस हिसाब से यहाँ पर हमें डाउनग्रेड देखने को मिल जाता है G96। बाकी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों इसमें आपको हाइपर इंजन 2.0 देखने को मिल जाता है, जिससे दोस्तों यहाँ पर गेमिंग परफॉर्मेंस जो है काफी इनहेंस हो जाती है। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर GPU की, दोस्तों वो डाउनग्रेड देखने को मिल जाता है G96 के अंदर। तो मेरे ख्याल से तो आप जो परफॉर्मेंस है वो आपको G95 में ज्यादा बेटर देखने को मिलेगी गेमिंग के लिए। और वहीं इसके अलावा दोस्तों वाईफाई की बात करें तो आपको दोनों में ही वाईफाई 5 देखने को मिल जाता है। साथ ही हम बात करें अगर ब्लूटूथ की तो आपको G96 में मिलता है ब्लूटूथ 5.2 वर्जन, और वहीं G95 से अगर हम कंपेयर करें तो वहां पर हमें ब्लूटूथ 5.0 दिया गया है। दोस्तों ये एक अच्छा अपग्रेड हमें G96 के अंदर देखने को मिल जाता है। और इसके दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर AnTuTu benchmark की, दोस्तों अभी जो फिलहाल इसके AnTuTu benchmark दोस्तों नहीं मिले। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर अगर मिलते हैं तो दोस्तों मैं आपको instagram पर अपडेट कर दूंगा। दोस्तों अगर आपने instagram पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिए। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पर आपको इन दोनों में से किस प्रोसेसर के साथ में जाना चाहिए, तो अगर हम बात करें परफॉर्मेंस की तो वो आपको दोस्तों दोनों में ही सेम परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाली है। लेकिन अगर हम बात करते हैं दोस्तों गेमिंग परफॉर्मेंस की तो मेरे ख्याल से दोस्तों अब भी आपको G95 में मेरे ख्याल से ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी, क्योंकि दोस्तों वहां पर हमें जो GPU दोस्तों देखने को मिलता है वो पहले जो इसके मुकाबले दोस्तों काफ़ी हमें बेटर देखने को मिल जाता है और परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है। और मेरे ख्याल से अगर हम बात करें कैमरा डिपार्टमेंट की, अगर मान लीजिए दोस्तों कोई भी स्मार्टफोन लॉन्च होता है और वहां पर हमें दोस्तों कैमरा जो सेटअप काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप यहाँ पर गेमिंग यूजर एक हैं तो दोस्तों तब मैं आपको यहाँ पर G95 ही रिकमेंड करूंगा कि आपको G95 के साथ जाना चाहिए। बाकी दोस्तों अगर अपग्रेडेशन की बात करें तो बहुत ज़्यादा अपग्रेड हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। हालांकि कुछ अपग्रेड हमें कैमरे के अंदर देखने को मिल जाता है, ब्लूटूथ के अंदर देखने को मिल जाता है। बाकी अगर हम बात करें डिस्प्ले की तो उसके अंदर हमें देखने को मिलता है, वो भी यहाँ पर जो है रिफ्रेश रेट के साथ देखने को आता है। तो बहुत ज़्यादा अपग्रेड नहीं किया गया। जैसे कि आप देखिए दोस्तों G95 and G96 फिलहाल दोस्तों सोचा तो कुछ ऐसा था कि यहाँ पर आपको 5G देखने को मिलने वाला है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको 4G दिया हुआ है। फिलहाल दोस्तों मुझे नहीं पता दोस्तों, क्योंकि अभी सारे जो है कंपनी है दोस्तों यहाँ पर 5G phone निकाल रही है, लेकिन उस बीच यहाँ पर मीडियाटेक ने यहाँ पर 4G processor को यहाँ पर पेश किया है। पता नहीं दोस्तों मीडियाटेक अभी शायद 4G यहाँ पर लाने वाला है। मेरे ख्याल से तो यहाँ पर उसको 5G लाना चाहिए था, फिलहाल के लिए G95 ही सीरीज में लाना चाहिए था इसको। तो कुछ बात दोस्तों फिलहाल के लिए ऐसी है। अगर आप दोस्तों फ्यूचर में कोई भी स्मार्टफोन लेने जा रहे हो तो दोस्तों आप लोग अगर गेमिंग के यूजर यहाँ पर गेमिंग के लिए कोई भी फ़ोन लेना है तब दोस्तों मैं आपको G95 के लिए सर्च करने वाला हूँ, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। तो फिलहाल दोस्तों देखते हैं फ्यूचर में कौन कौन से स्मार्टफोन G96 के साथ हमें देखने को मिलने वाले हैं और क्या दोस्तों AnTuTu benchmark रहने वाला है। मेरे ख्याल से दोस्तों वो तो एकदम डाउनग्रेड रहने ही वाला है और G95 दोस्तों पहले भी विनर था और आज भी दोस्तों विनर ही रहेगा वो। और बाकी अगर हम कैमरा और डिस्प्ले को अगर ना देखते हैं तो फिलहाल के लिए G95 दोस्तों मुझे एक अच्छा ऑप्शन यहाँ पर लगाया है। तो जो भी स्मार्टफोन आप अगर लेने की सोच रहे हो गेमिंग के पर्पज से तो G95 दोस्तों आज भी एक बेटर ऑप्शन रहेगा। तो फिलहाल दोस्तों आप बताइए आप क्या सोचते हैं इस प्रोसेसर के बारे में, आपको ये प्रोसेसर कैसा लगा यहाँ पर कमेंट में जरूर बताएगा। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा और आगे भी अगर आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।